हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज की हमारी मेडिसिन होने वाली है बहुत ही पॉपुलर दवाई Dolo650 Tablet. जी हाँ, Dolo650 Tablet मेनली जानी जाती है बुखार, अपने बुखार को ट्रीट करने में और दर्द को, बदन दर्द और भी जितने अलग-अलग प्रकार की दिक्कतें हैं उसको दूर करने के लिए जानी जाती है। Dolo650 Tablet मेनली आपको कोविड पेंडेमिक के समय ज्यादातर देखने को मिली होगी। उस समय यही दवाई बुखार को ट्रीट करने के लिए ज्यादातर प्रिस्क्राइब की जाती थी। तो आज हम देखेंगे Dolo650 Tablet में क्या कंटेंट होता है, क्या यूजेस होता है, क्या इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होगा, क्या साइड इफेक्ट, क्या प्रिकॉशन, मतलब इस टैबलेट की हम संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं जिससे कि आपको इस टैबलेट के बारे में जानकारी मिल सके। पूरे वीडियो में बने रहिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो इसे Share जरूर कीजिएगा। स्टार्ट कर देते हैं डियर। उससे पहले हमें बताना यह है कि कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन बिना डॉक्टर के सलाह के नहीं लेना है। स्टार्ट करते हैं डियर। जो Dolo650 Tablet में जो मेन कंटेंट आपका होगा, जो साल्ट होगा, वो है PARACETAMOL. जी हाँ, 650 MGIP के अकॉर्डिंग PARACETAMOL को और क्या बोलते हैं डियर, ACETAMINOPHEN, स्ट्रॉन्ग एंटीपायरेटिक ड्रग होती है। और इसके जो मैन्युफैक्चरर माइक्रो लैब्स लिमिटेड के द्वारा ये Dolo650 Tablet बनाई जाती है और इसका स्टोरेज 30 डिग्री सेल्सियस के बिलो रखा जाता है। एक स्ट्रिप की जो कीमत होती है 29 से 30, 31, 32 रुपए के आसपास होती है। 15 टैबलेट होता है ईच स्ट्रिप में। बात करेंगे किस किस चीज में मेनली डोलो असरदार होती है, तो आपका जो हेडेक की condition हो गई, migraine की condition हो गई, nerve pain की condition हो गई, दांत दर्द की, sore throat की, पीरियड या मेंस्ट्रुअल पेन हो गया, उसमें भी असर करता है। अर्थराइटिस की condition में भी दे सकते हैं, मसल में पेन होता है या कॉमन कोई सर्दी जुकाम हो गया, कोल्ड हो गया, या ये हमारी टैबलेट ज्यादातर आपको देखने को मिली होगी कोविड नाइनटीन पेंडेमिक के समय, क्योंकि PARACETAMOL बुखार ज्यादातर उस समय ट्रीट करने के लिए डोलो डॉक्टर ज्यादा प्रिस्क्राइब करते थे। फिर बात करेंगे डियर मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, तो डोलो हमारा एक स्ट्रॉन्ग एंटीपायरेटिक है, यानी कि fever को रिड्यूस करता है और माइल्ड टू मॉडरेट एनाल्जेसिक मतलब दर्द को भी ठीक करेगा। बात करेंगे ये करता क्या है कि ये बॉडी में जो प्रोस्टाग्लैंडिन है उसका प्रोडक्शन को क्या करता है, इनहिबिट करता है, कॉक्स वन कॉक्स टू पे एक्ट करता है, जिससे आपके बॉडी में जो fever होता है, जो स्वेलिंग हो गई, जो पेन का सेंसेशन हो गया, वो क्या हो जाता है, रुक जाता है, बंद हो जाता है, जिससे आपको आराम मिल जाता है। फिर बात करेंगे कि कैसे हमें Dolo650 Tablet यूज करना है, तो मेनली जो Dolo650 Tablet का जो अमाउंट होगा आपके डॉक्टर के सलाह के आधार पर ही होना चाहिए, बिना डॉक्टर के सलाह के खुद से कोई भी नहीं लेना चाहिए। बात करेंगे इस टैबलेट को पूरा होल होलली आपको क्या करना है, स्वॉलो करना है, इसे च्यू नहीं करना, क्रश नहीं करना, ब्रेक नहीं करना, और इसे फूड के साथ लेना ज्यादा असरदार माना जाता है। फिर बात करेंगे कुछ साइड इफेक्ट की, तो जो जनरली जो हमारे डोलो के साइड इफेक्ट होते हैं बहुत कम ही देखने को मिलते हैं, रेयर होते हैं, लेकिन इसके कुछ टाई साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं, स्टोमक पेन हो सकता है, नोजिया वोमिटिंग की condition कुछ लोगों में आ सकती है, इंडाइजेशन देखने को मिल सकता है, लो बीपी की समस्या हो सकती है, डिजीनेस, ड्राउजीनेस, डायरिया की condition हो सकती है। और अगर ये सारी साइड इफेक्ट, ये सारे condition अगर लॉन्ग टर्म के लिए हैं तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर कीजिएगा। फिर बात करेंगे डियर क्या प्रिकॉशन है, तो खासकर जो लीवर डिजीज वाले हैं, किडनी प्रॉब्लम वाले हैं, जिसको PARACETAMOL से एलर्जी है, उनको क्या करना चाहिए, खासकर आपको प्रिकॉशन बरतना है और अपने डॉक्टर के सलाह के बाद ही इसको कंज्यूम करना है। यानी कि जो प्रेग्नेंट वुमेन हुए, जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर हुए, इनके लिए सेफ होती है, सेफ मानी जाती है ये Dolo 650 tablet. So dear student, ये थी आपकी जानकारी Dolo650 MG tablet के बारे में। बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही प्रचलित मेडिसिन है, खासकर बुखार वगैरह की condition में, पेन किलर में भी दिया जाता है इसे, और ये बहुत ही ज्यादा बिकती है। उम्मीद होगी ये जानकारी आपको समझ में आई होगी, कुछ सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को औरों तक जरूर Share कीजिए। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you so much, all the very best.